मद्धिप्रदेश के ग्वालर जिली के डब्रा में इन दिनों चोर गेंग सक्री नज़रा रहा है सक्री हुए चोर की रोह का पुलस पकरने में नाकाम दिख रही है मैं सिटी थाना शेत्र की दिदार कॉलोनी वार्ड कुर्मांग 11 में कुलवंत सिहा सरदार के सूने घर में गुसे चोरों ने चोरी की वार्डात को अंजाम दिया मैं गर के मुखी दर्वाजे का ताला कटर से तोड़ कर गुसे चोरों ने जब कर उटपात मुचाया नीचे के कमरे से लेकर उपर के कमरे तक घुसे चूर दर्वाजे का ताला कटर से काट कर अलमारी और पलंग के बॉक्स में रखी सामगरी समेट ले गए इतना ही नहीं घर में रखी एक टीवी और LCD सहीत सिलसी टीवी कैमरे का DVR भी ले गए जिसे उनकी पहचान नहीं हो सके वहीं आपको बता दे कि दिदार कॉलोनी वार्ड नमबर 11 में कुलवन तसी हां सरदार का दो मंजिलागर है लेकिन वह अपने परिवार के साथ है कुछ दिनों से अपने बेटे के यहां बैंगलोर में निवास कर रहे हैं यहां घर की रखवाली की जिम्मधारी उन्होंने अपने परोसे रिष्टदार को दे रखी है इस सूने घर के होने का फायदा चोरों ने उठाया और रात को मुखी दरवाजे का ताला तोड़ कर कमरे की ताले को कटर से काट कर और चोरी की वारदात को अंजाम दिया इस चोरी की वारदात का पता बंद पड़े घर में जब पडोस में रहने वाले रिष्टदार पहुँचे तब लगा जसके बाद मामले के सुचना पुलिस को दी गई और पुलिस अब घटा इस थलका जायजा लेने बाद चोरों को पकड़ने के प्रयास में जुटी है बड़ी बात यह है कि इस से तिन दिन पुर्व भी शहर के मुखे बाजार एलवा ब्रीज के नीचे चोर किराने के दो दुकानों को अपना निशाना बना चुके हैं जहांसे वो गल्ले में रखे कुछ पैसे वासामागरी समयट ले गए थे इस मामले में भी पुलिस चोरी किरने वालों का सुराग नहीं लगा सकी है डबरा सिमरान खान की यह रिपॉर्ट